हेलो दोस्तों, अज्ञात एक खोज में आप सभी का स्वागत है। यह चैनल हमारे जैसे समान विचारधारा वाले जिज्ञासु व्यक्तियों के लिए है जो स्वयं की तलाश में अपने धर्म से जुड़ना चाहते हैं। हमारे प्राचीन ग्रंथों से जुड़ी सच्ची अज्ञात कहानियों को देखना, सुनना और उस पर चर्चा करना चाहते हैं। हम सभी बचपन से रामायण की कहानियां पढ़ते और सुनते बड़े हुए हैं। क्या आप जानते हैं कि इस महान ग्रंथ की एक नहीं, दो नहीं, दस नहीं, बल्कि तीन सौ संस्करण हैं। इन सभी में मूल कहानी तो श्री राम की ही है, लेकिन अपने अपने हिसाब से उसमें बहुत कुछ बदलाव किए गए हैं, जिनकी वास्तविकता का प्रमाण नहीं मिल सकता, क्योंकि यह सब श्री Valmiki रामायण को आधार मान के उसमें कुछ फेरबदल करके उनके साथ लिखी गई हैं। और Valmiki रामायण को ही एकमात्र जीवनी माना जा सकता है, क्योंकि Valmiki जी श्री राम के समकालीन थे। इससे ज्यादा वास्तविकता के करीब तो और कुछ हो ही नहीं सकता। एक सवाल जो हमेशा से इस महान कथा को सुनते हुए मेरे मन में और आप सभी के मन में भी हमेशा से कौंधता होगा, वह यह है कि एक आदर्श पुत्र, एक आदर्श भाई, एक आदर्श मित्र, एक आदर्श राजा होते हुए भी कैसे श्री राम एक आदर्श पति की भूमिका में सफल ना हो पाए। क्यों मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम जैसे चरित्र में उनसे सीता परित्याग जैसा सर्वथा अशोभनीय कार्य उनसे कैसे हो गया। लेकिन अभी कुछ समय पहले मैंने श्री मनोज मुंतशिर द्वारा Nirdosh the Ram देखा तो मैं आवाक रह गई, स्तब्ध इतनी कि जैसे आंखों पे सदियों से पड़ा एक पर्दा हट गया हो। आभारी हूं मैं उनकी कि उन्होंने मेरे आराध्य के चरित्र पे लगा एक अवांछनीय दाग पूरे साक्ष्यों सहित हटाने का काम किया। उनका श्री राम भद्राचार्य जी से इस सवाल का उत्तर रामायण के श्लोकों की संख्या सहित उदाहरण से ही प्रमाण देना और जनमानस के लिए इस राज से पर्दा उठाना, उन्होंने उसके लिए जो प्रयास किए वे अनमोल हैं। माना जाता है कि राम भद्राचार्य जी गोस्वामी तुलसीदास जी का ही पुनर्जन्म है। और आज यह मेरा कर्तव्य है कि मैं भी हमारे सभी धर्म प्रेमी सब्सक्राइबर्स और जो मित्र हमें फॉलो करते हैं उनकी आंखों से भी इस पर्दे को उठाने का काम करूं। इस वीडियो का पूरा श्रेय मनोज मुंतशिर जी को समर्पित है। उनके द्वारा बनाई गई ओरिजिनल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।
दुनिया के किसी भी हिस्से के किसी भी कालखंड की कहानी को उठाकर देख लीजिए, जब भी कोई आक्रमणकारी किसी दूसरे देश पर आक्रमण करता है तो सबसे पहले उसके ग्रंथों को नष्ट कर देता है, क्योंकि मनुष्य को तब तक दास नहीं बनाया जा सकता जब तक कि उसकी संस्कृति स्वतंत्र है। किताबें नष्ट कर देना, जला देना अपराध है, लेकिन उससे भी बड़ा अपराध है किताबों में कुछ अशोभनीय व असत्य तत्वों को जोड़कर उनके महत्व को, उनकी पवित्रता को खंडित कर देना। श्री Valmiki Ramayan के साथ यही षड्यंत्र हुआ। सच तो यह है कि ऋषि Valmiki ने कभी उत्तरकांड लिखा ही नहीं था। Valmiki Ramayan के युद्ध कांड का 128वां सर्ग कहता है, श्री राम राजा बन गए, Vibhishan लंका चले गए, सुग्रीव किष्किंधा लौट गए, भरत सेनापति नियुक्त हो गए। और इसके बाद श्लोक संख्या 95 से लेकर 106 तक में इसके बाद सब खुशी खुशी रहने लगे का वर्णन है। 106वें श्लोक के बाद फलश्रुति है। फलश्रुति यानी कथा सुनने का फल। इसका मतलब है कि औपचारिक रूप से रामायण की कथा समाप्त हुई और लिखने के लिए कुछ शेष नहीं रहा। युद्ध कांड के अंतिम सर्ग का 119वां श्लोक सुनिए। रामायणमिदं कृत्सनम शृण्वतः पठतः सदा प्रीयते सततम रामः स हि विष्णु सनातनः। यानी यही संपूर्ण रामायण है। आगे 121वें श्लोक में Valmiki लिखते हैं, एवमेतत् पुराव्रत माख्यानं भद्रमस्तु वः प्रव्या हरत विस्त्रब्धम बलम विष्णु प्रवर्धताम। यानी यह इतिहास संपन्न हुआ। यहाँ Valmiki राम की कथा को पूर्ण घोषित कर देते हैं। जब कथा पूर्ण हो गई तो फिर अचानक उत्तर रामायण कहाँ से आ गई? साफ जाहिर है कि उत्तरकांड बाद में जोड़ा गया और वह पूरी तरह काल्पनिक है। युद्ध कांड में Valmiki राम को भ्रातृभिः सहितः श्रीमान कहकर संबोधित करते हैं, यानी श्री देवी सीता हमेशा राम के साथ रहीं, तभी वो श्रीमान कहलाए। युद्ध कांड के 128वें सर्ग में Valmiki साफ साफ लिखते हैं, भगवान राम ने सीता जी के साथ हजारों वर्षों तक Ayodhya पर राज किया।
जब हजारों वर्षों तक राम सीता के साथ रहे तो वनवास कब दिया? लेकिन यह सच है कि अग्नि परीक्षा तो सीता जी ने दी थी, लेकिन Ayodhya में नहीं, लंका में। सीता ने रावण वध के बाद अपने निष्कलंक सतीत्व का उदाहरण प्रस्तुत करने के लिए अग्नि परीक्षा दी थी, ना कि राम का संदेह दूर करने के लिए, क्योंकि राम को तो कभी अपनी सीता पर संदेह था ही नहीं। युद्धकांड के 116वें सर्ग में सीता जी कहती हैं, यदि मेरा हृदय एक क्षण के लिए भी श्री राम से अलग नहीं रहा तो संपूर्ण लोकों के साक्षी अग्नि मेरी रक्षा करें। अग्निदेव ने स्वयं प्रकट होकर श्री राम से कहा, देवी सीता में कोई पाप या दोष नहीं है, आप इन्हें स्वीकार करें। भगवान राम ने अग्नि के सामने प्रतिज्ञा ली, हे अग्निदेव, मैं आपको वचन देता हूं, जैसे एक यशस्वी व्यक्ति अपनी कीर्ति का त्याग नहीं करता, मैं जीवन भर सीता का त्याग नहीं करूंगा। आप खुद सोचिए, अग्निदेव के सामने जीवन भर सीता के साथ रहने का वचन देने वाले राम क्या किसी के कहने पर उन्हें त्याग देंगे? रघुकुल, जिसके बारे में यह कहा जाता है कि रघुकुल रीत सदा चली आई, प्राण जाए पर वचन न जाए, उस रघुकुल में पैदा हुए श्री राम, जिन्होंने अपने पिता के दिए हुए वचन को निभाने की खातिर चौदह वर्षों का वनवास सहर्ष स्वीकार कर लिया हो, क्या वो अग्निदेव को दिए हुए अपने खुद के वचन को भंग कर सकते हैं?
आपको ये वीडियो कैसी लगी? अपने व्यूज़ हमसे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें। धन्यवाद।